रेडे इस हद्से में कारू चोधरी की 20 वर्षिया पुत्री खुस्पा कुमारी और नवादा निवासी महराना गौनिवासी तुला चोधरी का 27 वर्षिया पुत्र शाम कुमार सामिल है जब कि जख्मी लड़के के मामा का इलाज पापुरिमेटकल कॉलेज में किया जारा घटना की जानकारे मिलते ही पड़िजनों की चीक कुका अस्पताल में मज गई है वही हम दूसरी बरी घटना की बात करें तो सुक्रवार के देर साम ट्रेक्टर की चपेट में आने से एक ही बैक परशवार तीन यूबक की मौत हो गई थी जिसमें जो है शदहा गाउं के तीनों चूले नहीं जलेन तो सुक्रवार की रात्री या घट गटी थी जोगी बार्स परशय पुत्र मुरारी कुमार जनार्दन महतों का 24 परशय पुत्र रोईत कुमार और धरमेंद्र महतों का 23 पुत्र राहुल कुमार ही देर रात की सर मेरा थाना द्वारा सब का कुष्ट मार्डम कराकर पढ़ जनों के हवाले कर दिया गया हूँ वहीं पुलिस ने ट्रेक्टर को जब्द करते हुए चाले की गिरपतारी के लिए छापेमारी की बात कह रही है वहीं हम तीसरी खबर की बात करें तो एक बार फिर अनलंदा केस्पी अशोक मिश्रा ने तीन थानेदार शमित एक पिस दारोगा को इधर से उधर पोस्टिंग किया है जिसमें जो अभी हाल के दिनों में रॉमनम्मी अशोभाय यात्रा में के दोरान चर्चा में रहे लहेडी थाना के थाना धक्ष शुबोध कुमारी जो स्वें लिख करके थाने से हटने का जो है आविदन दी थे उन्हें बहां से हटा करके तेस तर्रार इंस्पेक्टर असरफ हुसाइन को दी गई है इस तरह कहें तो विदी वैस्था को लेकर के स्पी द्वारा यहां जो है ट्रांसफर पोस्टिंग की करवाई की गए वहीं एक तालिस दारोगा को भी धर्सुदर किया गया जो एक साल से अधिक थाने में बदस्था पी थे उन्हें भी 24 आपके पास से ब्रामत किया योकल साम से घटना जो है रामपूर भी हागाओं में घटी है जहां मिर्तिका कुंदन चवान की पुत्री नंदनी कुमारी बताय जा रही है सब का पुष्ट माढ़म का राकर पुलिस ने परजनों की हवाले कर दिया वहीं अहले सुबा सरक हास में इसी घटना घटी जहां बाइक की सवार की मौत हो गए वह अपने दोस्त की साधी से लोट रहा तो इस तरह कहें कि तो सदर अस्पतालों में दिन भर जो है परिजनों का रोने और चिखने चिलाने की आवाज आती रही जहां एक और सरमेरा के मैं बात करूँ तो तीन य गिरियक के पास पुराइनी गाओं के समी नेस ट्वेंटी पर देर साम यह ट्रेक्टर और जो है कार दुलहे दुलेन की कार ति उसके ट्रक्कर में दोनों की बर और बधू की मौत हो गई कैमरा पर्शन आसीज के साथ पढ़ना एक मारास एन्विटी ऑनलाइन बिहार से भी कैमरा गई